इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. मिने मियार पैंसर टैबलेट एक एंटी बाउटिक दवा है जिसका इस्तेमाल आपके शरीर में जीवानु संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है. यह फेफडों, मूत्रपत, आँखों और अन्य के कुछ संक्रमनों में प्रभावी है. यह बैक्टीरिया को मारता है, जो आपके लक्षनों को सुधारने और संक्रमन को ठीक करने में मदद करता है. इसका उप्योग गंभीर मुहासे के इलाज के लिए भी किया जा सकता है. मिनि मियार प्रैंसर टैबलेट का उप्योग कई यौन संचारित रोगों और एकने नामक्त वचा की स्थिती के इलाज के लिए भी किया जाता है. इसे भूजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। हाला कि आपको इसे नियमित रूप से अपने चिकित सक द्वारा निरधारत समय सारणी के अनुसार समान अंतराल पर लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। खुरा किस बात पर निर्भर करेगी कि आपका इलाज क्या किया जा रहा है। लेकिन आपको हमेशा आपने डॉक्टर द्वारा बताये अनुसार इस एंटी बाउटे का पूरा कोस पूरा करना चाहिए। जब तक आप बहतर महसूस नहीं कर लेते तब तक इसे लेना बंद न करें। यदि आप इसे जल्दी लेना बंद कर देते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और संक्रमन वापस आ सकता है। इस दवा के साथ आम तोर पर देखे जाने वाले साइड इफेक्ट्स में सिर्दर्द, चक्कर आना, उल्टी, जी मिचलाना, डायरिया और सूरे के प्रकाश के संपर्क में तवचा की प्रतिक्रिया यानि की प्रकाश समवेदन शीलता शामिल हैं। अत्यधिक धूप में निकलने से बचे और बाहर जाते समय संस्क्रीन और सुरक्षात्म कपडों का उप्योग करें। ये आम तोर पर अस्थाई होते हैं और उप्चार के पूरा होने के साथ कम हो जाते हैं। अपने चिकित्सक से परामश करें यदि आप पाते हैं कि ये दुश्प्रभाव आपको परेशान या चिंतित करते हैं। अपने चिकित्सक को सूचित करें यदि आपके पास इस दवा को लेने से पहले किसी भी एंटीबावटिक या जिगर या गुर्दे की समस्याओं से अलजी का कोई इतिहास है। आपको अपने चिकित्सक को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। ये आपकी दृष्टी को धुंधला कर सकता है या आपको नींद और चक्कर आ सकता है। ये लक्षन होने पर वहन न चलाएं। वीडियो को पूरा द